Good morning everyone. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एनवायरमेंटल स्टडीज़ के 100 MOST IMPORTANT QUESTIONS, जिसमें से कि ये हमारा पार्ट 1 है। इसी तरीके से आगे भी हम लोग डिस्कस करेंगे अपने सारे क्वेश्चंस को और हर एक पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे ओनली 20 क्वेश्चन और ये सारे क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं CTET एज वेल एज जितने भी हमारे TETs होते हैं उसके लिए। तो बिना किसी डिले के लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। तो आइए देखते हैं अपना सबसे पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन हमारा कहता है which national curriculum framework NCF recommended environmental studies to be taught as an integrated curricular area at the primary level. मतलब NCF कौन से रिकमेंडेशंस के द्वारा हमारा एनवायरमेंटल स्टडीज़ को as an integrated curricular area कहा गया है। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा option number A, that is NCF 1975 हमारे ये रिकमेंड करता है that environmental studies should be taught as an integrated curricular area at the primary level, as well as ये हमारा प्रोवाइड करता है framework for making the text book और सेटिंग सिलेबस, जो भी हमारे बुक्स पब्लिश होते हैं NCERT के द्वारा और जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स इंडियन स्कूल्स में रीड किए जाते हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स के द्वारा। ठीक है, आई होप कि ये क्वेश्चन क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ बढ़ेंगे। Which region has a practice of shifting cultivation in India? India का कौन सा भाग हमारा शिफ्टिंग कल्टीवेशन को प्रैक्टिस करता है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा option number B, that is north eastern region. North eastern region of India जो है वो मैक्सिमम प्रैक्टिस करता है हमारा शिफ्टिंग कल्टीवेशन का इंडिया में। अब ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता क्या है? तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन की अगर बात की जाए तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन एक ऐसा प्रैक्टिस है जिसमें कि एक पीस ऑफ लैंड को यूज़ किया जाता है कुछ सालों तक, जब तक कि उसकी फर्टिलिटी ड्रॉप नहीं हो जाए, और उसके बाद फार्मर नए जगह पे शिफ्ट कर जाते हैं। मोस्टली ये प्रैक्टिस किया जाता है ट्राइबल कम्युनिटी के द्वारा और इस प्रैक्टिस को हम लोग बर्न एंड स्लैश कल्टीवेशन भी कहते हैं। इवन कि इसको असम में झूम के नाम से, केरला में ओनम के नाम से, आंध्र प्रदेश में पोडू, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा बोथ में पोडू के नाम से भी जाना जाता है। Next question, which of the following is और आर ग्रीन हाउस गैसेस और गैस? इनमें से कौन सा हमारा ग्रीन हाउस गैस या गैसेस हैं? So the answer would be option number D, that is all of the above. कहने का मतलब है कि water vapour, carbon dioxide, methane, ये तीनों ही हमारे ग्रीन हाउस गैसेज हैं। अब ये ग्रीन हाउस गैस होता क्या है? तो ग्रीन हाउस गैस एक ऐसा गैस है which absorbs and emits radiant energy within the thermal infrared range and causes greenhouse effect.
और सबसे ज़्यादा अबंडेंट ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन से अर्थ एटमॉस्फेयर पे, तो वो है हमारे water vapour, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, ozone, chlorofluorocarbons that is C F Cs, hydrofluorocarbons और भी बहुत सारे। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Which one of the following is responsible for turning Taj Mahal yellow? Taj Mahal का येलो होने का कारण कौन सा है इनमें से? Option number A chlorine, B nitrogen dioxide, option number C sulphur dioxide और sulphur. Answer is option number C, that is sulphur dioxide. Sulphur dioxide is responsible for turning the Taj Mahal yellow. अब अगर बात करें इसकी थोड़ी सी, तो जो हमारा आउटर सरफेस है ताजमहल का, उसका येलो टर्न करने का ज़्यादातर कारण है एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन, इवन कि ज़्यादा सल्फर डाइऑक्साइड का प्रेजेंस एयर में। वेयर एज सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से हमारा एसिड रेन कॉज होता है, जो कि उस मार्बल के साथ रिएक्ट करता है, जिसके वजह से मार्बल का कलर चेंज होने लगता है, धीरे धीरे येलो में तब्दील होने लगता है। Next question, who built the Golconda fort? Golconda fort को किसने बनाया? Pallava dynasty, Chola dynasty, Chalukya dynasty और Kakatiya dynasty. So the answer is Kakatiya dynasty. Kakatiya dynasty के द्वारा गोलकोंडा फोर्ट हमारा बनाया गया। गोलकोंडा को ओरिजिनली इसको मानकाल के नाम से जाना जाता है और सबसे पहले ये बनाया गया Kakatiya king as a part of their western defence, ठीक है। और एक टाइम पे यहाँ पे बहुत सारे फेमस कोहिनूर और होप डायमंड्स स्टोर किए जाते थे। Next question, which one of the following is a scalar quantity? इनमें से कौन सा हमारा स्केलर क्वांटिटी है? तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं स्केलर क्वांटिटी होता क्या है। तो स्केलर क्वांटिटी हमारा एक one dimensional measurement of quantity है। इसका मतलब कि it means scalar quantity has only magnitude. इसमें सिर्फ हमारा मैग्नीट्यूड होगा, इसमें कोई भी डायरेक्शन नहीं होगा। इसके एग्जाम्पल्स हमारे तो क्या हो गए, इसके एग्जाम्पल्स टेम्परेचर हो गए, मास हो गए। तो यहाँ पे हमारा option number B would be the right answer. I hope कि इतना क्लियर है आप लोग को। Next question, this question number 7, the rate of dissolution of a solute depends on. किसी भी सॉल्यूट का रेट ऑफ डिसोल्यूशन डिपेंड करता है उसके वेट पे, उसके प्रेशर पे, उसके टेम्परेचर पे या उसके सरफेस एरिया पे। तो वो डिपेंड करता है हमारा सरफेस एरिया पे। जैसे ही हम लोग सरफेस एरिया को इंक्रीज करेंगे, किसी भी सॉल्यूट का सॉल्युबिलिटी डिक्रीज करने लगेगा।
एज वेल एज ये हमारा डिपेंड करता है टेम्परेचर पे, इवन की स्टीयरिंग पे और हमारे सोल्यूट के पार्टिकल्स क्या हैं उन पे भी। Next question, the gastric juice in the stomach of a human beings is dash and aids in the digestion of food. जो गैस्ट्रिक जूस ह्यूमन स्टमक में प्रेजेंट होता है उसका नेचर कैसा होता है, whether it is alkaline, amphoteric, neutral और acidic. So the answer will be acidic, because ये जो हमारा, अ, गैस्ट्रिक जूस सिक्रीटेड होता है गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के द्वारा स्टमक में, ये एसिडिक इन नेचर होता है because it consist of hydrochloric acids और भी बहुत सारे एंजाइम्स जो कि एसिडिक पीएच में एक्टिव होते हैं। Next question, which of the following is a set of disease spread by mosquitoes. नीचे दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा ऐसा सेट ऑफ डिजीज है जो कि मॉस्किटोज से स्प्रेड होता है? So the answer is option number A, that is dengue, malaria and chikungunya. ये ऐसे डिजीज़ हैं जिनको कि मॉस्किटो एज अ वेक्टर, अ, चाहिए फैलने के लिए इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन में। डेंगू और chikungunya are spread by Aedes mosquitoes and malaria by female Anopheles. Pitcher plant that is Nepenthes, ये पीचर प्लांट की एक क्वालिटी आपको बतानी है। तो पहले थोड़ा सा पीचर प्लांट के बारे में बात कर लेते हैं। तो pitcher plant is a type of carnivorous plant जो कि खाता है इंसेक्ट्स, समटाइम्स ये माइस और फ्रॉग्स को भी खा लेता है। किस लिए? ताकि ये अपने नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट्स को सेटिस्फाई कर सके एज वेल एज ये ग्रो कर सके जहाँ वैसी मिट्टी में जहाँ पे नाइट्रोजन की कमी हो। इसके पास हेयर्स होते हैं जो कि, अ, लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स में मॉडिफाइड होते हैं। ये इस तरीके से मॉडिफाइड इस वजह से होते हैं ताकि ये इंसेक्ट्स को इजीली होल्ड कर सके डाइजेशन के लिए। एंड उसके माउथ में एक लिड होता है जो कि ओपन और क्लोज होते रहता है और ये सबसे ज़्यादा मेघालय, इंडिया के मेघालय में पाया जाता है। तो यहाँ पे हमारा option number D would be the right answer, that says cleverly traps and eats frog, insects and mice. I hope कि आपको क्लियर होगा यहाँ तक। Next question, which of the following birds makes its nest among the thorns of cactus plants? Cactus plants के थॉर्न्स के बीच नेस्ट बनाने वाला इनमें से कौन सा बर्ड है? सो, इसका हमारा आंसर हो जाएगा option number A, that is dove. Dove एक ऐसी बर्ड है जो कि अंडे देती है वैसे नेस्ट में जो कि बना होता है कैक्टस के थॉर्न्स के अमंग, और ये इसलिए इसको प्रोवाइड, उसको प्रोटेक्शंस देने के लिए, अपने अंडों को प्रोटेक्शन देने के लिए ये वहाँ पे बनाती है। Next question, Question number 12. Glass jars and bottles are dried well in the sun before filling them with pickles. It is done to. कोई भी ग्लास का जार को या फिर बॉटल्स को सन में सुखाया क्यों जाता है उसमें अचार डालने से पहले? Option number A says increase their temperature, ताकि उसके तापमान को बढ़ाया जा सके। Option number B says remove the dust from them, उनमें से गंदगी को हटाने के लिए। Option number C says remove the moisture completely and option number D says makes pickle tasty. तो ऑब्वियसली इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? Option number C, that is remove the moisture complete. अब ऐसा क्यों है? तो ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर मॉइस्चर रह जाएगा ग्लास जार में या फिर बॉटल्स में तो ये एक अच्छा फेवरेबल फैक्टर हो जाएगा हार्मफुल माइक्रोब्स के ग्रोथ के लिए। इसलिए इनको पहले सन में प्रॉपरली सुखाया जाता है इसमें पिकल्स डालने से पहले, ताकि इसका मॉइस्चर कम्प्लीटली हम लोग रिमूव कर सकें। And the next question says an egret sits on a buffalo because. Egret buffalo के पीछे बफेलो के ऊपर क्यों बैठती है? Both have symbiotic relationship. The egret sits on the buffalo for fun. The buffalo helps in the transportation of the egret from one place to another. The egret wants to scare the buffalo. तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा option number A, that says they both have symbiotic relationship. तो अगर हम लोग बात करें थोड़ा सा सिम्बायोटिक रिलेशनशिप्स के बारे में, तो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप्स एक ऐसा रिलेशनशिप होता है जहाँ पे both partners were get benefited, मतलब म्यूचुअल बेनिफिशियल होते हैं एक दूसरे के लिए। यहाँ पे ये एग्रेट बर्ड जो है वो बैठता है, क्यों? क्योंकि उसके बफेलो के पे ऐसे पैरासिट्स, पैरासाइट्स प्रेजेंट होते हैं जिन पे वो फीड करता है, और ये ऐसे फ्लाइज को भी ईट करता है जो कि एक पेस्ट के जैसा एक्ट करते हैं कैटल्स के लिए। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि दोनों के बीच एक म्यूचुअल या फिर सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है जिसमें कि both partners get benefited. Question number 14, which one of the following is not a function of roots of plants? इनमें से दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा रूट का फंक्शंस नहीं है? Storing food, providing humus, giving support to the plant, absorbing water and minerals. ध्यान दीजिए कि क्वेश्चन पूछ रहा है कि कौन सा फंक्शन नहीं है, तो हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा that is providing humus, क्योंकि रूट का फंक्शन प्राइमरीली ये क्या करता है, तो ये वाटर अब्जॉर्ब करता है, मिनरल्स अब्जॉर्ब करता है सॉइल से, एज वेल एज ये सपोर्ट प्रोवाइड करता है प्लांट को, मिट्टी को पकड़ के अपने जड़ों से। और कुछ रो, रो, जो रूट्स हमारे होते हैं वो मॉडिफाइड होते हैं एज अ स्टोरेज ऑर्गन भी, तो क्योंकि वो स्टोर करते हैं फूड मटेरियल। फॉर एग्जांपल हमारा कैरेट, रेडिश, बीटरूट, ये सारे हो गए। अब ये रूट्स हमारा ह्यूमस नहीं प्रोवाइड करता है, नमी नहीं प्रोवाइड करता है। ये जो ह्यूमस है वो कैसे फॉर्म्ड होता है, तो ये डेड रिमेन्स जितने भी प्लांट्स के, एनिमल्स के होते हैं उनसे ये फॉर्म्ड होता है और ये प्लांट्स की ग्रोथ के लिए यूजफुल है, बट ये प्लांट के रूट्स नहीं प्रोवाइड करते। Question number 15 says, which one of the following insects does not live together in a colony like honey bee? Wasp, ant, termite और spider. कौन सा इनमें से इंसेक्ट ऐसा है जो कि एक हनी बी के टाइप से कॉलोनी बना के नहीं रहता है? सो, इसका आंसर हमारा हो जाएगा option number D, that is spider. Spiders colonies में नहीं रहती है। बाकी जो भी हमारे एंट्स हो गए, वॉस्प हो गए, बीज हो गए, टर्माइट्स हो गए, ये सारे सोशल इंसेक्ट्स हैं और ये सारे कॉलोनीज में रहते हैं। Question number 16 says Kurukh is a language of the people of. Kurukh कहाँ के लोगों का भाषा है? मिजोरम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और झारखंड। तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा option number D, that is Jharkhand. Kurukh एक language spoken by the Kisan tribe of Orissa and the surrounding areas of Jharkhand, Bihar, Madhya Pradesh, Chhattisgarh and West Bengal. बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, that is question number 17, जो कि हमारा कहता है which one of the following places in our country is a cold desert. इनमें से कौन सा प्लेस हमारा कंट्री में कोल्ड डेजर्ट के नाम से जाना जाता है? Option number A says Ladakh, Meghalaya, Darjeeling और Jaisalmer. So the answer is option number A, that is Ladakh. Ladakh को हमारा कोल्ड डेजर्ट कहा जाता है ऑफ इंडिया। इसको हम लोग कापा चाँद भी कहते हैं, जिसका मतलब होता है स्नो लैंड, और ये हमारे great Himalayas on the eastern side of Jammu and Kashmir में लाई करता है। Question number 18, that is which of one of the following is not a seed. इनमें से कौन सा बीज नहीं है? ब्लैक पेपर, काली मिर्च, सैगो, साबूदाना, एनी सीड और option number D is a wheat. तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का, that is option number B, sago, sabudana. Sabudana जो है और सागो ये एक हमारा स्टार्च है जो कि एक्सट्रैक्ट किया जाता है स्पॉन्जी सेंटर या फिर पिथ जिसको हम लोग बोलते हैं अलग अलग वेरियस ट्रॉपिकल पाम के स्टेम्स से। ये हमारा एक सीड नहीं है। ब्लैक पेपर, एनी सीड और वीड, वीट, ये सारे हमारे सीड हैं। Question number 19, which one of the following diseases may be caused by stagnant water? पानी के स्थिरता से होने वाली बीमारी इनमें से कौन सी है? पोलियो, न्यूमोनिया, चिकन पॉक्स और malaria. So the answer is option number D, that is malaria. Malaria हमारा may be caused by stagnant water and this disease is transmitted by the bite of an infected mosquito. और इसके कॉमन सिम्टम्स हैं मलेरिया के हमारे shaking chills that are moderate to severe, headache, high fever, vomiting etcetera. और इसी के साथ हम पहुंच चुके हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 20, और ये कहता है which of the following characteristics is shared by all the given below. Lizard, sparrow, turtle and snake के द्वारा इनमें से कौन सा ऐसा फीचर है जो कि शेयर किया जाता है सबके द्वारा? Option number A says they lay eggs, option B they are poisonous, option C they can live on land as well as in water, and option D says their bodies are covered with scales. तो इसका आंसर हमारा, हमारा हो जाएगा option number A, that is they lay eggs. ये सारे all the four animals lay eggs. इसी के साथ हमारा आज का सेशन यहीं पे ख़त्म होता है और मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, जिसमें कि हम लोग इसका सेकंड पार्ट को लेकर के आएंगे और ऐसे ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस EVS के, जो कि सारे TET Exams, CTETs के लिए आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाले हैं। So keep watching and keep supporting. Thank you, have a nice day.